Class two subject grammar इससे पहले हमने पढ़ा था पेज नंबर ट्वेल्व की हमने ए exercise की थी। आज हम पेज नंबर थर्टीन पे चलेंगे। Part B underline the naming word. जहाँ पे भी किसी का नाम आएगा, कॉमन नेम जहाँ पे आएगा उसको हमने अंडरलाइन करना है, और जहाँ पे कोई स्पेशल नाम आएगा उसको हमने सर्कल करना है। स्पेशल नाम मतलब कि किसी को एक स्पेशल नाम दिया जाता है, चाहे वो प्रोफेशन हो या कुछ भी हो, तो वो उसको हमने सर्कल करना है। तो आप ध्यान से सुनिए और अपनी बुक और अपनी पेंसिल हाथ पे लेकर जैसे मैं बताऊंगी आपने वैसे ही करना है। ध्यान से सुनिए। पहला सुनिए, first, the postman has brought a letter. तो इसमें जो आपका स्पेशल नेम है वो है आपका पोस्टमैन, क्योंकि पोस्टमैन क्या है, एक नाम दिया गया है जो कि लेटर्स लेकर आता है, तो वो नाम है चिट्ठी लेकर आने वाले का, तो उसको हमने करना है सर्कल। आगे बढ़ते हैं, इसमें लेटर आपका कॉमन नेम है, लेटर आपका नेमिंग वर्ड है, किसी चीज़ का नाम है, तो उसको हमने क्या करना है, अंडरलाइन। पोस्टमैन को हमने सर्कल करना है और इसी लाइन में आगे बढ़ते हुए लेटर को हमने अंडरलाइन करना है। नीचे आ जाइए टू पे, we usually have cornflakes and milk for breakfast. तो इसमें देख लीजिए, इसमें स्पेशल क्या है, स्पेशल है इसमें कॉर्नफ्लेक्स, क्योंकि कॉर्नफ्लेक्स क्या है, एक अलग तरीके का हम नाश्ता करते हैं तो उसका नाम है कॉर्नफ्लेक्स, तो वो स्पेशल है। जब हम कॉर्नफ्लेक्स बोल रहे हैं मतलब हमें स्पेशल चीज़ चाहिए, वो है कॉर्नफ्लेक्स। तो कॉर्नफ्लेक्स को हमने क्या करना है, सर्कल करना है। और आगे बढ़ते हुए इसी में मिल्क को हमने अंडरलाइन करना है, क्योंकि मिल्क क्या है, एक नेमिंग वर्ड है, किसी चीज़ का नाम है, तो उसको अंडरलाइन करना है। तो कॉर्नफ्लेक्स को सर्कल करेंगे और मिल्क को अंडरलाइन। आगे बढ़ते हैं थ्री पे, mummy has baked a nice cake for us. तो इसमें देख लीजिए मम्मी, मम्मी को हमने करना है अंडरलाइन, क्योंकि mummy is a name of a person, mummy किसी का नाम है, किसी पर्सन को एक नाम दिया गया है मम्मी, तो मम्मी को हम करेंगे अंडरलाइन। और इसी में आगे बढ़ते हुए केक को हम करेंगे सर्कल। क्यों करेंगे, क्योंकि केक क्या है, एक डिफरेंट, मतलब एक स्पेशल डिश है जो कि मम्मी बना रही है, तो वो है केक, तो केक को सर्कल, मम्मी को अंडरलाइन करना है, केक को सर्कल करना है। आगे बढ़ते हैं four, there is a goat in the field. तो इसमें देख लीजिए गोट क्या है, नेम ऑफ एन एनिमल, तो गोट को हम करेंगे अंडरलाइन। और इसमें फील्ड भी क्या है, a play, a name of a place, तो इसमें दोनों ही क्या है, नेमिंग वर्ड्स हैं, इसमें कोई भी स्पेशल नेम नहीं है, तो गोट को भी अंडरलाइन और फील्ड को भी अंडरलाइन।
आगे बढ़ते हैं five, would you like a cup of tea. तो इसमें देख लीजिए कप क्या है, नेम ऑफ अ थिंग, किसी चीज़ का नाम है कप, तो कप को हम करेंगे अंडरलाइन और टी को करेंगे हम सर्कल, क्योंकि टी क्या है, स्पेशल नेम है, तो टी को सर्कल। तो कप को अंडरलाइन और टी को सर्कल। आगे बढ़ते हैं six, Vijay and I are going to the park. Vijay, Vijay क्या है, नेम ऑफ अ पर्सन, तो विजय को हम करेंगे अंडरलाइन। आगे बढ़ते हैं इसी में ही पार्क को भी करेंगे हम अंडरलाइन, क्योंकि पार्क क्या है, park is a name of a place, किसी जगह का नाम है तो उसको भी अंडरलाइन करेंगे। आगे बढ़ते हैं seven, a dog bit Sanjay so he was taken to the hospital. तो देख लीजिए इसमें सबसे पहले जो आ रहा है dog, name of a animal, name of an animal, तो इसको भी हम अंडरलाइन करेंगे। इसी में आगे बढ़ते हुए संजय, संजय को भी हम अंडरलाइन करेंगे क्योंकि संजय क्या है, नेम ऑफ अ पर्सन। और इसी में लास्ट में जो हॉस्पिटल है उसको भी हम अंडरलाइन करेंगे क्योंकि hospital is a name of a place. तो डॉग को भी अंडरलाइन, संजय को भी अंडरलाइन और हॉस्पिटल को भी अंडरलाइन। आगे बढ़ते हैं पेज नंबर फोर्टीन, एट नंबर देख लीजिए, my uncle works as a lawyer in Nagpur. तो इसमें जो अंकल हैं उसको हम करेंगे अंडरलाइन, क्योंकि अंकल भी क्या है, नेम ऑफ अ पर्सन है। और इसमें जो लॉयर है, लॉयर को भी हम करेंगे अंडरलाइन, क्योंकि लॉयर भी क्या है, नेम ऑफ अ पर्सन है। और इसमें जो नागपुर है, नागपुर है कि स्पेशल नेम है, क्यों? क्योंकि नागपुर जब हमने किसी सिटी का नाम लिया है तो वो स्पेशल है, तो उसको भी हम करेंगे सर्कल। तो अंकल को अंडरलाइन, लॉयर को अंडरलाइन और नागपुर को सर्कल। आगे बढ़ते हैं nine, the eagle is chasing a dove. Eagle, eagle is an name of a bird, तो ईगल को अंडरलाइन और डव को भी अंडरलाइन। इसी में आगे बढ़ते हुए ten, a tiger escaped from the zoo and entered a village near Ahmedabad. तो टाइगर क्या हो गया है, एक, अ, एनिमल का नाम है, तो उसको अंडरलाइन करेंगे। फिर जू, जू क्या है, किसी जगह का नाम है, नेम ऑफ अ प्लेस, तो उसको भी अंडरलाइन। विलेज, विलेज भी क्या है, किसी जगह का नाम है, तो उसको भी हम करेंगे अंडरलाइन। लेकिन जब बोल दिया अहमदाबाद, तो अहमदाबाद को हम करेंगे सर्कल। क्यों? क्योंकि अहमदाबाद क्या है, किसी शहर का नाम है और वो एक स्पेशल नेम है, तो उसको हमने कर दिया सर्कल। तो आपने इसी तरीके से इसको अपनी कॉपी में पहले उतारना है, जिसको सर्कल करना है उसको सर्कल, जिसको अंडरलाइन करना है उसको अंडरलाइन।
अब चलते हैं पेज नंबर 14 में, इसी के नीचे सी पार्ट देख लीजिए। Pick out the common and special names from the word list, put them in the correct boxes given below. आपको ऊपर एक बॉक्स दिख रहा है जिसमें बहुत सारे कुछ नाम दिए हुए हैं, वो पर्सन हो सकते हैं, प्लेस हो सकते हैं, थिंग हो सकती है, और नीचे आपको दो कॉलम्स दिए हैं, स्पेशल नेम और कॉमन नेम। तो हमने ऊपर से छांट के जो स्पेशल नेम है उनको स्पेशल नेम में लिखना है, जो कॉमन नेम है उसको कॉमन नेम में लिखना है। मैं आपको ऐसे बोर्ड में बताऊंगी।
तो ये देख लीजिए अब आप बोर्ड पे हमें दो कॉलम दिए हैं, special name and common name. ऊपर हमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं जिसे हमें सेलेक्ट करके इन कॉलम्स में फिल करना है। तो पहले हम समझेंगे स्पेशल नेम। स्पेशल नेम होते हैं जैसे कि अगर हम बोलेंगे मैन तो मैन कॉमन है, लेकिन जब हम किसी का नाम लेंगे तो वो हो जाएगा स्पेशल, क्योंकि उसका नाम लिया जा रहा है। हम किसी सिटी का नाम लेते हैं तो वो स्पेशल हो जाता है। ठीक है, तो अब आप इसको थोड़ा बोर्ड पे समझ लीजिए, देख लीजिए स्पेशल नेम आपने भी इसी तरीके से लिखना है और इनके आगे इसी तरीके से आप उतारिएगा। तो यहाँ से जो जो हमें वर्ड्स दिख रहे थे हमने उसमें से स्पेशल नेम सेलेक्ट करके स्पेशल नेम कॉलम में लिख दिए। तो पहला स्पेशल नेम है गोपाल। गोपाल किसी पर्सन का नेम है, लेकिन वो नाम लिया जा रहा है उसका, तो वो स्पेशल नेम है। लंदन, लंदन है एक शहर का नाम है, एक देश का नाम है, तो लंदन स्पेशल है इसलिए लंदन। सिंगापुर उसी तरीके से। मंडे, अगर हम सिर्फ बोलते वीक तो वो होता आपका कॉमन, लेकिन हमने लिया है डे का नाम लिया है हमने मंडे, तो वो स्पेशल है। अप्रैल मंथ बोलते अगर तो वो कॉमन होता, लेकिन जब हमने मंथ नेम ले लिया है अप्रैल तो वो स्पेशल नेम में आ गया। जॉन किसी का नाम लेके बोला जा रहा है पर्टिकुलर तो स्पेशल। आगरा शहर का नाम है, आगरा बोला जा रहा है तो स्पेशल। अब्दुल किसी का नाम स्पेशल नेम में आएगा। गांधी जी नाम है तो स्पेशल। पाकिस्तान किसी जगह का नाम लिया जा रहा है तो वो भी स्पेशल नेम है। सरोजा किसी के लिए बोला जा रहा है नाम लेके तो सरोजा भी स्पेशल नेम है। कोलकाता, कोलकाता भी एक शहर का नाम है, इसलिए ये जो भी जहाँ पे भी किसी पर्सन का नेम लिया जाएगा, एनिमल का नेम लिया जाएगा, प्लेस का नेम लिया जाएगा, मंथ और वीक का नेम लिया जाएगा तो वो स्पेशल नेम में आता है। इसी तरीके से कॉमन नेम समझ लीजिए। इसको आप कॉमन ने कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन की तरह भी समझ सकते हैं। जैसे प्रॉपर नाउन में पर्टिकुलर किसी चीज़ का नाम लिया जाता है तो वो आता है आपका स्पेशल नेम में। तो इसी तरीके से कॉमन नेम को आप समझ लीजिए। कॉमन नेम में आ गया टीचर, क्योंकि अगर हम बोलेंगे नाम लेंगे कि साइंस टीचर तो वो हो जाएगा आपका स्पेशल, लेकिन अभी हम सिर्फ बोल रहे हैं टीचर। उसी तरीके से आंट, आंट कॉमन है क्योंकि आंट अभी किसी का नाम नहीं लिया जा रहा है कि आंट पॉली या आंट कुछ भी हम नाम ले सकते हैं, लीना, तो वो आंट आएगा सिर्फ कॉमन में। मंथ, मैंने आपको ऊपर बताया था कि अगर अप्रैल मई जून बोलेंगे तो वो स्पेशल होगा, लेकिन अभी सिर्फ मंथ बोला जा रहा है तो वो कॉमन है। फ्रेंड, फ्रेंड में अगर मैं नाम लेती रानी, सुमन, तो वो स्पेशल होता, लेकिन अभी सिर्फ फ्रेंड बोला जा रहा है तो वो कॉमन है। विलेज, किसी गांव का अगर नाम लिया जाता तो वो स्पेशल होता, लेकिन अभी सिर्फ कॉमन नेम बोला जा रहा है विलेज। पार्क, तो पार्क भी आपका कॉमन है। अंकल, अंकल में किसी का नाम नहीं लिया गया इसलिए वो कॉमन है। सिटी, जैसे ऊपर सिटी के नाम आए थे तो वो स्पेशल था, लेकिन अभी सिर्फ सिटी बोला जा रहा है तो वो कॉमन है। फेस्टिवल में अगर हम बोलते ईद, होली, दिवाली, तो वो स्पेशल नेम होता, लेकिन अभी सिर्फ फेस्टिवल ही बोला जा रहा है तो वो कॉमन नेम में आएगा। टाउन, टाउन में अगर हम कोई जगह का नाम लेते तो तब वो स्पेशल होता, लेकिन अभी सिर्फ टाउन है तो वो कॉमन है। बिल्डिंग, बिल्डिंग भी आपकी कॉमन है। रिवर में अगर हम नाम लेते गंगा, कावेरी, तब वो होता स्पेशल, लेकिन अभी हम सिर्फ रिवर बोल रहे हैं तो वो कॉमन नेम में आएगा। तो इस तरीके से आपने इसको अपनी कॉपी में बनाना है और स्पेशल नेम जो है उसके आगे लिखने हैं, कॉमन नेम आपने इसके आगे लिखने हैं। तो मैंने अभी आपको पेज नंबर थर्टीन बताया था पार्ट बी, वो भी आपने अपनी कॉपी में करना है। और अभी मैंने आपको फिर पेज नंबर फोर्टीन में जो सी वाला बताया है वो भी आपने इसी तरीके से अपनी कॉपी में करना है।